शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है ऐसे मैं आपको घबनाने की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं है बिग ब्लिस है आपके साथ अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप और सिर्फ 10 मिलट में पाए अपना सारा समान बिग ब्लिस खुश्यों की अपनी दुकार भीशन गर्मी, लूब और तेज धूप से जूज रहे दिल्ली NCR के लोगों के लिए मौसम विभा की ओर से खुश खबरी आई है एक दो दिन में बिशन गर्मी से कुछ राहत मिलने की उमीद है धीरे धीरे प्री मौनसून गती वीधियां शुरू होंगी और 16 जून तक इनके बढ़ने की उमीद है सबताहांत तक ताक्मान में 7 से 8 डिगरी कम होने का अनुमान है मौसम विभाग ने मंगलवार को दिल्ली में आंशिक रूप से बादल छाय रहने और बूंदा बांदी की भविश्यमानी की है अधिक्तम ताक्मान 43 और न्यूंतम ताक्मान 32 जिगरी सेल्सियस रहने का अनुमान जताया है मौसम विभाग के अनुसार अगले 6 दिनों तक हर रोज वर्षा होने का अनुमान है मौसम विभाग ने आगामी 5 दिन के लिए तो येलो अलट भी जारी कर दिया है इससे बुदवार तक 12, 41 जिगरी सेल्सियस तक गिर जाएगा और 16 जून से चिल-चिलाती गर्मी से बड़ी राहत मिलने की संभावना है मौसम विग्यानियों के मुताबिक आने वाले सब्ताहांत में गरच के साथ बोचारे बादल छाय रहने, तेज हवाय चलने और हलकी बारिश का अनुमान है सवदर्जन केंदर पर रविवार तक अधिक्तम ताकमान 36 डिगरी सेल्सियस तक गिर भी सकता है वहीं सकाइमेट वैदर के उपाद्यक्ष का क्याना है कि 19 से 20 जून से पश्चिमी राजिस्थान, सौराश्र और कच्छ को छोड़कर उत्तर भारत में प्री मौनसून गतीवीदियां मजबूत हो जाएंगी इसके साथ साथ ही मौनसून भी आगे बढ़ता रहेगा इससे वर्षा की कमी की भरपाई भी हो जाएगी यूट कोट, माकेट टाइम्स टीव